नमस्कार दोस्तो मैं मनुज कुमार आपका मेरे यूटूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो आप अपने हॉम एप्लाइंसिस के मेकैनिक खुद बने दोस्तो आज की वीडियो होगी हमारी शिंगल डोर फ्रीज के गेट के बारे में शिंगल डोर फ्रीज है और सिंगल डोर फ्रीज का डोर अच्छे से बंद नहीं हो रहा है जिससे होता क्या है फ्रीज में कूलिंग होती है लेकिन कूलिंग उसमें अंदर रुख नहीं पाती और फ्रीज के गेट के खोले होने के कारण कूलिंग बहार निकल जाती है और फ्रीज अच्छे से कूलिंग तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और अगर आपने मेरे चैनल पर न्यू विजिट किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें साथ ही बैल के बटन को आल पर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नौटिपिकेशन खुल जाता है हम बनकरते हैं लेकिन घुल जाता है यह देखें है फिरिज के खोल रहा है जिससे फ्रीज के अंदर cooling नहीं हो पाती फ्रीज का गेट प्रॉपर बंध होने लगेगा दोस्तों इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे फ्रीज का गेट अच्छे से बंध होगा उसके लिए करना क्या होगा फ्रीज के नीचे इस्टेंड पर यहां पर दोस्तों हम लगडी का गुट का कोई लगा देंगे एक की सेड में लगागे और एक दूसरी सेड में लगा देंगे उसड में तो दोस्तों इससे होगा क्या फ्रीज का आगे का भाग उचा हो जाएगा और पीछे का भाग नीचा हो जाएगा इससे गेट प्रॉपर बंध होने लगेगा मैं आपको करके दिखाता हूँ यह देखिए दोस्तों हमने फ्रीज के नीचे आगे की सैड में एक लगडी का गुटका लगा दिया है और इसी प्रकार दूसरी सैड में भी आगे की सैड में हमने एक लगडी का गुटका लगा दिया है इससे हुआ क्या फ्रीज का आगे का भाग उचा हो गया और पीछे का पैक सैड नीचे डाउन हो गई अब यह देखिए फ्रीज का गेट अच्छे से बंद होने लगा है इसको बंद करने की जरूत नहीं होगी इसको आप छोड़ेंगे यह अपने आप गेट बंद हो जाएगा दोस्तों यह देखिए फ्रीज का गेट जो पहले बंद नहीं हो रहा था अब फ्रीज के आगे के भाग को उच्छा करने पर फ्रीज का गेट अच्छे से प्रॉपर बंद होने लगा है यह देखे दोस्तो गेट अच्छे से बंद हो रहा है अच्छा दोस्तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और अगर आपने मेरे चैनल पर न्यू वीजिट किया है तो आप मेरे चैनल को कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नौटीपी किसन आपको समय पर मिल जाए अच्छा दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार